बच्चे का कैरियर डिसाइड होता है school से, लेकिन कौन सा school डिसाइड करें ये नहीं हो पाता है पेरेंट्स से। तो आज की इस वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकली इंफॉर्मेशन देंगे कि किस तरीके से आप अपने बच्चों के लिए 100% कॉन्फिडेंस के साथ 100% करेक्ट school चूज कर पाए।
मेरा नाम है Shresth Gupta, also known as Montu sir. This is Saurabh Agarwal sir, also known as Golu sir.
hello.
हम आपको पाँच स्लाइड्स के अंदर में डिसाइड करना सिखा देंगे कि आपके बच्चे के लिए कौन सा best school है, आप कैसे चूज करें।
सबसे पहला पॉइंट है कि आपको एक लिस्ट बनानी होगी कि कौन-कौन सा school ऑप्शन में आपके लिए है। जैसे आप पर्टिकुलर जगह पे रह रहे हो और आपको अपने बच्चों को बाहर हॉस्टल में नहीं भेजना, तो वहाँ पर कितने सारे school हैं जिसमें से आपको चूज करना है, या अगर आप बाहर हॉस्टल में भेज सकते हो तो कौन-कौन सी लोकेशन में भेज सकते हो, हाँ यहाँ रिलेटिव रहते हैं यहाँ भेज सकते हैं, तो वहाँ कौन-कौन से school हैं, लिस्ट। अब उसमें से आपको सबसे पहला टॉपिक, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि स्टूडेंट का क्राउड, स्टूडेंट कैसे हैं। मान लीजिए अगर एक school में मोस्ट ऑफ द बच्चे, मेजोरिटी ऑफ द बच्चों का आईक्यू काफी अच्छा है, तो वहाँ पर जो टीचर है उसको पढ़ाने में आसानी भी बहुत ज्यादा जाएगी, प्लस वहाँ पर का जो एजुकेशन लेवल है वो काफी ज्यादा अच्छा रहेगा, काफी इन डेप्थ रहेगा, क्योंकि वहाँ पर सारे बच्चे उस चीज को समझने के लिए रेडी हैं। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि school में क्या कोई एंट्रेंस एग्जाम हो रही है, भले वो नेशनल लेवल की हो चाहे वो लोकल लेवल की हो, अगर एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू ही अगर बच्चों का सिलेक्शन हो रहा है किसी पर्टिकुलर school में और ऐसे ही कोई भी बच्चा school में एडमिशन नहीं ले पा रहा है, तो वो school आपके लिए टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए।
स्टूडेंट अच्छे मिल गए, बट अगला जो स्टेप है वो आपको जानना है कि आपके बच्चे के लिए उसका फ्यूचर गोल क्या है। अगर आपने अपने बच्चे को आईआईटी जी या नीट कराने का प्लान कराया है तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन से school बोर्ड उसके लिए बेस्ट है। एग्जाम्पल के लिए अगर नीट या आईआईटी आप कराना चाह रहे हैं अपने बच्चे का, तो क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ का सिलेबस काफी हाई होना चाहिए, लेकिन CBSE में ऐसा नहीं होता है। तो अगर आपने बच्चे को CBSE में डाल दिया तो उसको बहुत मुश्किल पड़ेगा आईआईटी जी या नीट की स्टडी करने में इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में। पर वहीं पर अगर आप अपने बच्चे को कॉमर्स दिलाते हैं CBSE में तो उसके लिए चीजें आसान होंगी। पर अगर आपका गोल है कि आप अपने बच्चे को यूपीएससी कराना चाहते हैं तो उस केस में ICSE is the best option. तो इस तरीके से अपने बच्चे के गोल्स को आपको समझना पड़ेगा, फ्यूचर प्लानिंग को समझना पड़ेगा और फिर डिसाइड करना पड़ेगा बोर्ड कौन सा है।
नेक्स्ट है डिसिप्लिन, जो कि एक बच्चे की लाइफ में बहुत ज्यादा वैल्यू क्रिएट करता है। डिसिप्लिन आपके बच्चों के अंदर अगर है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो कुछ ना कुछ बहुत अच्छा अचीव कर लेंगे। तो डिसिप्लिन कैसे देखें बच्चों का या school का, किस तरीके से आप देख सकते हैं, तो उसके लिए आपको school विजिट करना पड़ेगा, या फिर जिन school में ऑलरेडी अगर आपके कोई जान पहचान के बच्चे पढ़ रहे हैं तो आपको उनसे पूछना पड़ेगा। आप किस तरीके से देख सकते हैं, आप टीचर्स का डिसिप्लिन देख सकते हैं, क्या बहुत ज्यादा बंक तो नहीं मार रहे टीचर्स, ऐसा तो नहीं हो रहा कि आए दिन फ्री क्लासेस मिल रही हैं बच्चों को, या बहुत ज्यादा टीचर्स चेंज हो रहे हैं। या फिर आप इसमें बच्चों का देख सकते हैं कि जब आप school विजिट किए हैं तो बच्चे का क्या एथिक्स है, बच्चे किस तरीके से आपको ग्रीट कर रहे हैं, बच्चे किस तरीके से डिसिप्लिन में हैं, जब उन्हें कोई पेरेंट्स या टीचर्स देख रहे हैं या जब नहीं देख रहे हैं, जब वो school से बाहर आ रहे हैं तो वो किस तरीके से आ रहे हैं। ये सारी चीजों को देख करके आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ डिसिप्लिन ठीक है इस school का, यहाँ हम अपने बच्चों को भेज सकते हैं।
अगला जो स्टेप है वो बड़ा इंटरेस्टिंग सा स्टेप कि जो स्कूल है उसको मैनेज कौन करता है। देखिए एज अ पेरेंट हम जब भी अपने बच्चे के लिए स्कूल ढूँढने जाते हैं तो हम या तो उसके स्टूडेंट्स को देखते हैं या उसके टीचर्स पे फोकस करते हैं, लेकिन रेयरली ही हम ये फोकस करते हैं कि उस स्कूल को मैनेज कौन कर रहा है और उस स्कूल का ओनर कौन है। एग्जाम्पल के लिए अगर कोई स्कूल है जिसका ओनर एक पॉलिटिशियन है फॉर एग्जाम्पल, और उसके पास काफी पैसा है, तो चांसेस आर देयर कि उस स्कूल में एजुकेशन पे ज्यादा फोकस नहीं होगा, सिर्फ करिकुलम पे, कुछ फंक्शन हो रहे, इवेंट हो रहे, उस पर ज्यादा फोकस होगा। लेकिन अगर हम एक एग्जांपल लें Sainik School का, तो Sainik School को Sainik School सोसाइटी मैनेज करती है। तो जैसे आपको पता चला कि Sainik School सोसाइटी मैनेज कर रही है, आप कॉन्फिडेंट हो कि Sainik School में डिसिप्लिन, पंक्चुअलिटी, सारी फैसिलिटीज बहुत अच्छे से मिलेंगी। तो you have to choose and understand कि कौन सा स्कूल है जिसके मैनेजर्स कौन है, ओनर्स कौन है, और वहाँ से भी आपको डिसाइड करना पड़ेगा स्कूल कौन सा चूज करें।
And the next thing is location, safety and affordability. अगर आपके पास बहुत ज्यादा पैसा है तो अफोर्डेबिलिटी आप सबसे लास्ट में देखिएगा, लेकिन आपके पास ऐसा है कि भैया आपकी लिमिटेड सैलरी आ रही है, उस लिमिटेड में आपको अपने बच्चों के लिए बेस्ट से बेस्ट सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊँगा, मान लीजिए दो स्कूल है, दोनों में एंट्रेंस एग्जाम से अच्छे बच्चे हैं, डिसिप्लिन है, सब कुछ अच्छा है, एक थोड़ा ज्यादा हाईफाई है, उस नाम का वो अलग चार्ज कर रहे हैं, मान लीजिए ये दस हजार बीस हजार रुपए चार्ज कर रहे हैं और ये पचास हजार साठ हजार रुपए चार्ज कर रहे हैं। तो आपको बस वो थोड़े से इफेक्ट के लिए कि भाई हाँ थोड़ा और ज्यादा हाईफाई है, बिल्डिंग बहुत ज्यादा अच्छी है, सिर्फ इस चक्कर में आप वो पंद्रह बीस हजार की चीज के लिए आप कितना दे रहे हैं, पचास और साठ हजार रुपए, तो वो बिल्कुल भी वैलिड नहीं है। मतलब वैल्यू फॉर मनी होना चाहिए, मतलब आप जितना पैसा दे रहे हैं उतनी वैल्यू आपको मिलनी चाहिए। सेकंड है लोकेशन, ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं भी कई बार देखता हूँ कई बच्चों को स्कूल से घर जाने में और घर से स्कूल आने में दो घंटे लग जाते हैं, पंद्रह किलोमीटर सोलह किलोमीटर दूर स्कूल्स हो गए, बीस किलोमीटर दूर स्कूल हो गए, बस सर्विस तो है लेकिन आने जाने में दिन भर का तीन से चार घंटा एक बच्चे का वेस्ट हो रहा है, जो कि बहुत बड़ा चिंता का विषय है। तो अगर ऐसा कोई आपको लोकेशन मिल रहा है जो आपके पास में है या हॉस्टल में रह रहे हैं तो हॉस्टल में तो लोकेशन का कोई टेंशन नहीं है, या फिर अगर मान लीजिए आपका अप डाउन कर रहे हैं अगर बच्चे डे बोर्डर्स हैं तो लोकेशन बहुत बड़ा मैटर करता है। And the second thing is safety, CCTV camera सारे क्लासरूम में, बाहर बाहर आपका एंट्रेंस में है या नहीं है, प्लस वो लोकेशन जो है वो किस तरीके की है, वो लोकेशन प्रॉपर सेफ्टी वाली लोकेशन है कि नहीं, कहीं एकदम बाहर जंगल में, कहीं एकदम आउटर में तो स्कूल है कि नहीं, ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है।
तो अगर आप अपने बच्चे के लिए best school ढूंढना चाह रहे हैं और आपको बहुत सारे डाउट्स हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे थर्ड, फोर्थ या फिफ्थ क्लास में हैं तो हमें डायरेक्टली कांटेक्ट करें, हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हम आपको बताएँगे कि कौन सा best school आपके बच्चे के लिए बेस्ट है। अभी के लिए अगर मैं कहूं तो हमारे ओपिनियन में Sainik school is the best for your बच्चा, और उसमें एडमिशन कैसे लेते हैं वो प्रोसेस मैं अच्छे से आपको समझा दूँगा। मुझे कॉन्टेक्ट करने के लिए आपको नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय हिंद।